किसाना दिली एहम खबर है पंजाब सरकार ने 11 जून तो चोनेदी लुआई नो हरी चंडी दे दती है ते पिछले साल नाणो ए तरीक एक हफता अगेती है यानके पूरे पंजाब देविच हफता अगेती लुआई एतकी होवेगी सिद्धी बजाई 15 मई तो शुरू हो जिस तहए तो मालवा खिते दे जिला सरी मुकसर साहे फ्रील कोट मान साब धिंडा फाजल का ते फ्रोसपूर तो इलावा कौमांतरी सरहत दांदी कंडियाली तार तो पार लई चोनेदी लुआई 11 जून तो शुरू होवेगी ते पंजाब दे बाकी जिला दे विच चोने दिल्वाई 15 जून तै किती गई है ते एहम गाले है कि चोनेदी सीजन विच किसाना नो रुजाना आठ कंटे तो वद बिजली मिलन दा पंजाब सरकार ने दावा किता है कैनेडा दे हरदीप सिंग निजर कांडे नाल चुरी एक होर एहम खबर सामने आई है कि कैनेडा दी पुलिस ने एक होर मुल्जम नो गिर्फतार किता है एवी पार दा नागरिक है नाम अमनदीप सिंग गैती उमर 22 साल है पुलिस ने ट्रॉंटो तो इसनो गिर्फतार किता है अमनदीप सिंग दे खिलाफ भी फस्ट डिग्री मडर अति साजिश कडन दे चार्ज लगे ने पार अमनदीप सिंग पहला तो ही कुछ होर दोशा अधीन पुलिस दी हिरासत वेच सी अमनदीप सिंग दी एक वीडियो वी इस दरम्यान वाइरल हो रही है जिस विच कार चलौंदा चलौंदा ओ हवा दे वेच्च फारिंग करदा नजर आदा है कार नो खबे पासे बैके ड्राइव कार रहे है इस तो सपष्ट हुंदा है कि उस दी ए वीडियो कैनेडा दी ही है इस तो पहला पुलिस ने तिन होर नौजवाना नो भी गिरफतार कीता है ओवी पंजाब तो कैनेडा दे वेच्च स्टूडन्ट वीजे ते पढ़न लई गई सन लगी नजर पंजा राजान दे मारे वड़न वाले कौन सन एपे एतना लगा पर बेदोशा खून ता पगा सिर लगा ओही छिटे खून दे बन गई बहाना सड़ी पगनू पैगया अपना बेगाना जित्थों तक छांद तख्त दी अगा ही अगा चौक चुराहे सड़ दिया पगा ही पगा प सिर्तों वारो वार की अग दे विच साड़ो लगी नजर पंजाब नो एदी नजर उतारो लेके मिर्चा कौडिया एदे सिर्तों वारो खालस टीवी दी साड़ी सारी टीम मरहूम सुर्जीत पातर नो शर्दांचली पेंट कर दी है उगे पंजाबी शायर डॉक्टर सुर्जीत पातर 89 साल दी उमर दे विच कल तड़के इस फानी संसार नो आलविदा कह गए सुर्जीत पातर शुकरवार तक बिल्कुल ठीक सन पर कल तड़के दिल दा साइलेंट दौरा पैंड करके उना दी जान चले गए उना दे परिवार दे विच पतनी पुपिंदर कॉर दो पुतर अंकुर सिंग पातर ते मनराज सिंग पातर हन एक पुत अस्ट्रेलिया रेंदा है ते विदेश रेंदे पुत दे करे आउन ते 13 मैं नू डॉक्टर सुर्जीत पातर दा अंतिम सस्कार कीता जावेगा परिवारिक मेंब्रां दे मुताबिक तड़के 66 वजे दे करीब पुपिंदर कॉर ने अपने पती पातर नू जगाण दी कोशिश कीती परोना ने कोई जवाब ना देता इस्तो बाद डॉक्टरां दे नाल संपर्क कीता दे डॉक्टरां ने सुर्जीत पातर नूम रित एलान देता 13 मैं नू तड़के 11 वजे लुदे आना दे मॉडल टाउन एक्स्टेंशन दे विचे डॉक्टर सुर्जीत पातर दा अंतिम सस्कार होवेगा सुर्जीत पातर दे जीवन दे आखरी नजम उठ जगादे मोंबतियां रही तिस सुर्जीत पातर दे अचानक विचोडे ने साहित क प्रेमिया समेत हरेक नू चंचोड की राख देता है पारदे सावकापरदान मंत्री डॉक्टर मनमोन सिंग पंजाब दे मुख मंत्री पगवंतमान समेत तकरीबन हरेक पंजाबी सियासी लीडर ने उनादे चले जान ते दुख दापर्ग डावा कीत है पंजाबी अधाकारा ते कलाकारा निवी उनादिया नजमा लेख के डॉक्टर सुजीत पार्तर नो अलविदा के हा हरेक दी जुबान चों इकोई गाल निकली है कि डॉक्टर पातर दी चले जान नाड़ पंजाब पंजाबी ते पंजाबी अतनू ना पूरा होन वाला काटा पे है पंजाबी कला प्रिशती सर्व पार्ती प्रक्दिशी लेखक संग निवी सुर्जीत पातर दी बेवक्ती मौत ते तोक्ता परगटावा कीता है लुदे अनादे डीसी साक्षी सान निवी कल उनादे करे सूग परगिट करन देले पहुंचे अपने जीवन काल दोरान डॉक्टर सुर्जीत पातर नू कई वड़े पुर्सकार मिले 2012 दे विचपारत सरकार ने उना नू पदम सिरी पुर्सकार नालवी सनमानित कीता आज हर कोई डॉक्टर सुर्जीत पातर दी अपनी ही लिखी हुई नजम मैता नहीं रहांगा मेरे गीत रैंगे नू याद कार रहे है सुर्जीत पातर दा जनम 1975 दे विच जलन दर जिले दे पेंड़ पत्तर कलां दे विच होया सी ते अपने पिंड़ दे नाम करके ही उना दे नाम दा आखरी अलफास पातर जुड़या पातर ने कपूर्थला दे रंटी इर कॉलेज तो ग्राजुएशन कीती पंजब युनिवस्टी पटे आळा तो मास्टर डिग्री हासल करके गुरुडानक देव युनिवस्टी अमरी सर्तो पी एचरी कीती सी पी यू दे विच प्रफेसर दियां सिवामा तो इलावा होर कई संस्थामा दे विच उनाने वख वख आओधयां ते काम कीता अते पंजाब एग्री कल्चर युनिवस्टी तो ही ओनाने रिटायर्मेंट लेई इकी दिना दी अंतरिम जमानते बाहराए अरविंद केजरीवाल वी पूरी तरांदे नालकाल स्यासी मूर दे विच नजराए सबतों पहला होनाने दिल्ली दे हनुमान मंदर दे विच मत्ता टेक है पंजाब दे मुख मंतरी पगवंतमान वी ओना दे नाल सान दोंवाने राड के अपनाई ताकत दाम जारावी कीता फिर वरकराननू संबोधन कारदे होए अरविन केजरिवाल समेत पगवंतमान ने मोधी सरकारते जबरदस्त हम ले कीते अपने 21 मिंट दे पाश्णविच केजरिवाल ने दावा कीता कि परदा अनमांतरी नरेंदर मोधी अगले साल 17 स्तंबर नूप चत्तर सालां दे हो जानगे तकी पाजपाननू लाल क्रिशन अडवाननी वांगू रिटायर कार देवेगी दावावी कीता कि जे पाजपा चोन जत्त जानदी है ता मोधी आमित शानू परदा अनमांतरी बनाओंगे यूपी दे मुख मंतरी योगिये दित्यानाथनू सरकार बंडे दो मीन या दे अंदर ही ओदे तो हटा आदता जाओगा केदे मोधी देश दे सारे लीडरानों खतम करके एक देश एक लीडर दी पॉलसी ले ओना चौन दे ने सारे विरोधी लीडरानों एज जेल पेज देरंगे जे इना दी सरकार आई केदे जे चोन जित्गे ता लिखके लैलवो कि कुछ दिना बाद ममता बेनर जी ते जस्वी स्टाल इन्विजिन उदर ते सारे विरोधी लीडर जेल देवे छोन गी हारा के केज़िवाल ने दावा किता कि इंडिया गट जोड़ दी ही सरकार बनेगी इस मौके केज़िवाल ने सुप्रीम पूर्ड दावी तानवाद कीता बीजेपी के अंदर मोदी जी ने दो हजार चौदा में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले अडवाई जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मोदी मरो जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्र महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर कुरिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना जाता हूँ आपका प्रधान मंत्री का दावेदार कौन है दोस्तो अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निपताएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिच्छा को ये प्रदानमंत्री बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगाह करना चाहता हूं मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमिच्छा को प्रदानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे अगर ये चुनाफ जीत का इन्होंने बीजेपी का एक नेतनी छोड़ा अड़वानी जी की राजनीती खतम कर दी इन्होंने मुर्ली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मद्यपरदेश को चुनाफ जीत के दिया इन लोगोंने शिवराज सिंग चुहान ने उसको मुख्य मंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजी की राजनीती खतम कर दी इन्होंने खट्टर साथ की राजनीती खतम कर दी डॉक्टर गमन सिंग की राजनीती खतम कर दी अब अगला किसका नंबर है अगर ये चुन वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं एक ही ताना शाह इस देश के अंगर बचेगा, एक ही ताना शाह इस देश के अंगर बचेगा, तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्ते, सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे, कत इस्तिफा तुम्हारे ट्रैक्ट में फसने वाले नहीं है यह अगर हेमन सुरेन साब को भी इस्तिफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए मेरा अपना मानना और सक्ता बजार में भी मावववचय चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रहे हैं उससे जागा सीट नहीं बन रही है केंद्र ने इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है आम आजमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्म रज दिला केजरिवाल तो पहला मुखमंत्री पगव अंतमान वी बोले बीजेपी ते तिक्खे वरे ते अपना उही उना ने रटेया रटाया एक पाशंडी लाइन बोली के अरविंद केजरिवाल एक व्यक्ती नहीं एक सोच है सोच नू कदे भी गिर्फतार नहीं किता जा सक्दा कि जो तानाशाही देश में फैल रही थी अमें उसके साथ फिल गाऊंगा क्योंकि पहले तीन राउंड में आपको खुशकबरी बता देता हूं पहले तीन राउंड में मोधी जी को पता चल गया कि अब की बार नहीं बेडा पार भी नहीं 400 पार तो दूर की बाता बेडा पार नहीं हो रहा इसलिए भाशन की टोन बदल ली ये नारा ये इदर से महिला विंक इदरों से नारा अरे सर्थ 25 मई बीजेपी गई केजरीवाल ने कल शामनों दखनी दिल्ली दे वेच अपनी पार्टी दे उमीदवारां दे हाक वेच रोड शो कड़िया और वाले दिना विच केजरीवाल पंजाब दे विच भी बड़ियां रेलियां करनगे बठिंडा तो बीजेपी दी उमीदवार परमपाल कौर आईएस दा अस्तीफा आखिरकार पंजाब सरकार ने मंजूर कर लिया हालां के परमपाल कौर दी स्वै इच्छुक सेवा मुक्ती यानि की वी आरेस मंजूर नहीं किती है इस करके परमपाल कौर नो पैंशन नहीं मिलेगी पंजाब सरकार वलों कोई पैंशन ते होड़ लाब पते भी नहीं मिलेंगे सरकार जे वी आरेस नो परवान कार ने दी तब इबी सिद्धू ने पैंशन ते बाकी पत्यादी हाकदार होना सी पर होन एड नहीं मिलेगी सेंटर तो बाद पंजाब सरकार वलोवी स्तीफा मंजूर कीते जानते परमपाल कोरने के हैं कि मैंनो एस गाल दी कोई परवान ही कि मैंनो सिवा मुक्ती दालाब मिलेगा जा नहीं पर मैं हर हाल तो विच बठिंडा तो बीजेपी दे लेग चोन लडांगी चोन खबरां देविच हम जानकारी है कि लोकसभा चोना दे चोथे गेड़ तहत देश दे 10 सूब्यां ते किंदर शासत परदेशा दिया 96 सीटा ते कल शाम नू चोन पर चार बांध हो गया पोलिंग दोरां तेलंगाना दियां स्तारां लोकसभा सीटा अंधरा दियां 25 यूपी दियां 13 बहार दियां 5 चो आरखन दियां 4 मद परदेश दियां 8 महाराश्टर दियां 11 उडिसा दियां 4 पच्छमी बंगाल दियां 8 ते जम्मू कुष्मीर दी एक सीट दे वी वोटा पैन गियां इना 96 दे विचों 40 सीटा ते इस वक्त पाच पादी अगवाई हेटले अंडिये दे सांसद मेंबर हन इना सीटा तो समाजवादी पार्टी दे मुखी अखलेश यादव किंद्री मंतरी गिरीराज सिंग नित्यानांद राये कॉंग्रस लीडर अधीर रंजन च सकेगी चोडा मंगरों कॉंग्रस तों विरुद्धी तिर्दा दर्जा खुसन दावी कल पीम ने दावा किता दुझे बासे कॉंग्रस लीडर राहुल गांदी टैंपू दे विच नगदी मिलन वाली टिपनी ते परदान मंतरी मोधी नू लगातार के रहिने राहुल गां दी वाडरा नेवी परदान मंतरी नरेंदर मोधी दे चोन पाशनानों खोखलियां गल्ला करार देता है पंजाब दे विच किसान बीजेपी दा खेडा नहीं छड रहे संजुक्त किसान मोर्चे ने पाजपादी खिलाफ विरोध होर तेज करन दा सद्दा देता है संजुक पहली जून नू वोटा पैणियां ने उस तो एन पहला होन वाली एक किसान महा पंचायत बीजेपी दे पैर उखाड की रख देवेगी काल भी कई थावाते बीजेपी उमीदवारां दे विरोध यां तस्वीरां सामने आज्याने इस दरम्यान पंजाब बीजेपी दे परदान सुनेल जाखर ने दोश लाएने के पाजपादे विरोध दे पिछे आमादमी पार्टी ते कॉंग्रस दा हाथ है संगरूर लोगसबा हलके तो बीजेपी दे उमीदवार अरविंद खन्ना कल पहले दिन ही चोन पर चार करन निकले सान ते पहले दिन ही किसाना ने उना दा विरोध कीता किसाना ते पुलिस दरम्यान खिच तूवी होई दरसल अरविंद खन्ना ने एक दिन पहला ब्यान देता सी किसान पाजपादे नालने पर कुछ किसान जथे वंदियां जान बुझ के विरोध कर रही आने थे ओपर चार कारण ली पिंडा वेच जानगे इस ब्यान कारण किसाना देवेच रोस दखाई देता अधर दूसरे पासे देश दे ग्रैमांतरी अमित शाने वी केजरी वाल दे इस दावेदा तिखा जवाब दता अते कहा के अग्गे वी मोदी ही देश दी वागडोर संबालन गे केने पाजपादे सम्विदा आनवे चो उमर हद बारे कुछ भी नी लखिया इस मामले ते आमी परदान जेपी नड़ा नेवी केजरी वाल दे ब्याना नून कार देता क्योंकि केजरी वाल ने सिद्धा सिद्धा इल्जाम लाया सी के परदान मंतरी नरेंदर मोदी आमित शाद लेई वोटा मांग रही ने